हेलो गाइज, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके चैनल the HiFi study में। सो गाइज, अभी की जो हम अपडेट लेकर आए हैं वो रहने वाली है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की ओर से, जो उन्होंने एक नोट जारी किया हुआ है, उसी के ऊपर हम एक अपडेट लेकर आपके समक्ष उपस्थित हुए हैं। सो गाइज, उससे पहले अगर आप हमारे चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट हुए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें, जिससे कि हमारी कोई भी नोटिफिकेशन आपसे ना छूटे। सो गाइज, बढ़ते हैं अपनी वीडियो की ओर। गाइज, जैसे कि हम आपको बता दें कि बहुत सारे व्यूअर्स का हमसे ये प्रश्न था कि यूपीएससी का लेटेस्ट अपडेट हमको दें। ठीक है गाइज, जैसे कि हम आपको बता दें कि यूपीएससी के जो एग्ज़ाम जो जून को होने वाले थे वो एक्चुअली एक्सटेंड हो चुके थे। तो गाइज, बहुत सारे व्यूअर्स को उसका इंतज़ार है कि उसके लेटेस्ट जो अपडेट है वो क्या रहने वाली होगी और कब हम उनके एग्ज़ाम होने वाले हैं। तो गाइज, अभी की जो हम वीडियो लेकर आए हैं उसी के ऊपर लेकर आए हैं कि यूपीएससी के एग्ज़ाम कब होने वाले हैं। सो गाइज, हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि प्लीज़ हमारी वीडियो पूरा वॉच किया कीजिए, क्योंकि इम्पोर्टेंट जो भी जानकारी होती है आप स्किप करने के कारण खो जाते हैं। सो प्लीज़ आपसे अनुरोध है कि वीडियो को बिना स्किप किए देखें, क्योंकि तीन से चार मिनट वाली वीडियो होती है गाइज। सो इतना छोटा सा समय अपने भविष्य के लिए आप तो दे ही सकते हैं। सो आई होप कि आप समझ सकते हैं कि हम आपसे क्या कहना चाह रहे हैं, क्योंकि आपके ये तीन चार मिनट आपके भविष्य को बना सकते हैं। सो गाइज, प्लीज़ हमारी वीडियो को स्किप ना करें। सो गाइज, बढ़ते हैं अपनी वीडियो की ओर। सो गाइज, आपसे अनुरोध है कि अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी ब्लर दिखाई दे रहा है तो प्लीज़ अपने वीडियो का जो पिक्सल है वो 720 कर दीजिए, जिससे कि ये हमारा वीडियो आपको साफ-साफ दिखाई दे। तो गाइज, जैसे कि हम आपको बता दें कि पब्लिक सर्विस कमीशन की ओर से एक प्रेस नोट की प्रेस नोट जारी किया गया है, जिसके चलते हम आपको बता दें कि कोविड नाइन्टीन, ठीक है गाइज, कोविड नाइन्टीन के चलते जो जून में हमारे एग्ज़ाम होने वाले थे यूपीएससी के, वो एक्चुअली एक्सटेंड करके प्रीलियम के जो एग्ज़ाम, हम आपको बता दें कि प्रीलियम के जो एग्ज़ाम थे वो थे 27 जून को। ठीक है गाइस, वो एक्सटेंड कर दिए गए हैं। वो कब होने वाले हैं? वो होने वाले हैं 10 अक्टूबर 2021 को। ठीक है गाइस, सो गाइस हम आपको बता दें कि यूपीएससी के लिए आपको बहुत सारा समय मिल चुका है। सो गाइज, ऐसी तैयारी जम के तैयारी करिए, क्योंकि आपको समय मिल चुका है, लॉकडाउन चल रहा है बाहर, सो आपको कोई काम भी तो नहीं है, तो घर बैठ के क्या करना है, सिर्फ यूपीएससी की तैयारी कीजिए। ठीक है, आई होप कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा, तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा, क्योंकि हमारा वीडियो बनाने का मकसद होता है कि हमारे देश में कोई भी व्यक्ति जो बिना जॉब के ना रहे। तो हमेशा जॉब अपडेट हम लेकर आते रहते हैं। तो प्लीज़ अगर आप हमारी अपडेट पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें, जिससे कि हमारी कोई भी नोटिफिकेशन आपसे ना छूटे। सो गाइज, वीडियो को लाइक और शेयर करके इनकरेज करिए। हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।